अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। Mathematics का लेक्चर कंटिन्यू था। आज exercise 4.9 को हम solve करेंगे। तो 4.9 में जो फॉर्मूले यूज़ होंगे वो हमारे पास दो फॉर्मूले हैं, एक है a प्लस बी का होल क्यूब और एक है a माइनस बी का whole cube. A plus B का होल क्यूब इक्वल होता है a cube plus b cube plus three a b a plus b, और a माइनस बी का होल क्यूब इक्वल होता है a cube minus b cube minus three a b a minus b. Clear है? तो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन जो हमारे पास है, फाइंड द क्यूब। हमें क्यूब मालूम करना है। क्वेश्चन हमें दिया गया है थ्री एक्स प्लस फोर, ये एक वैल्यू दी गई है, इसका हमें क्यूब मालूम करना है। तो देखते हैं किस तरह से solve होगा। सबसे पहले तो हम क्वेश्चन लिखेंगे थ्री एक्स प्लस फोर। अब ये तो हो गया वो वैल्यू जो क्वेश्चन में दिया गया। अब इसका हमें क्यूब मालूम करना है, तो हम यहाँ पे इसके ऊपर क्यूब लेके आएंगे। तो हम लिखेंगे टेकिंग क्यूब। अच्छा, यहाँ पे बोथ साइड नहीं होगा, ठीक है। एक चीज़ का ख्याल रखें कि यहाँ पे बोथ साइड हम नहीं लिखेंगे, और बोथ साइड नहीं लिखने की वजह ये है क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में हम खुद से कह रहा है कि भाई क्वेश्चन में कहा ही गया है कि क्यूब मालूम करो, ठीक है। हम बोथ साइड उस वक्त लिखते थे जब हमें अपनी मर्ज़ी से फाइंड कर, यानी वैल्यू में लिखना होता था स्क्वायर या रूट, तब हम बोथ साइड लिखते थे। यहाँ पे हमें क्वेश्चन में ऑलरेडी लिख के दिया गया है कि हमें क्यूब मालूम करना है, तो हम यहाँ पे सिर्फ जस्ट क्यूब लेंगे, ठीक है, क्योंकि हम क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को पूरी कर रहे हैं, ना कि अपनी मर्ज़ी से कोई काम। तो यहाँ पे हम क्यूब ले लेंगे, हमारे पास हो जाएगा थ्री एक्स प्लस फोर का होल क्यूब। ये हमारे पास होल क्यूब आ गया। अब जैसे ही हमने क्यूब लिया तो ये फॉर्मूला बन गया ए प्लस बी का होल क्यूब। देखें, ये हो गई ए की वैल्यू और ये हो गई बी की वैल्यू, तो फॉर्मूला बन गया ए प्लस बी का होल क्यूब, और ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला हमारे पास मौजूद है। तो हम यहाँ पे उस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे, ए प्लस बी का होल क्यूब जो कि इक्वल होता है a cube plus b cube plus three a b और ए प्लस बी, ठीक है। ये हमारे पास फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले को हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे। ये वाली साइड हमारे पास मौजूद है, हम इस फॉर्मूले को इसमें एक्सपेंड करेंगे या ओपन करेंगे, काम हम पिछले एक्सरसाइजेज में भी कर चुके हैं। तो सबसे पहले हम ब्रैकेट बना लेते हैं। हमारे पास ब्रैकेट में क्या मौजूद है, ए क्यूब आ जाएगा, फिर बी क्यूब आ जाएगा, फिर प्लस थ्री ए बी और फिर ए प्लस बी की वैल्यू। तो ये अब वैल्यू पुट करते हैं। ए की वैल्यू हमारे पास क्या है, थ्री एक्स, तो ए की जगह पे आ गया थ्री एक्स। नाउ बी की वैल्यू क्या है, फोर, तो बी की जगह पे फोर आ गया फॉर्मूले को देखते हुए। फिर ए की वैल्यू तो थ्री एक्स, बी की वैल्यू फोर, फिर हमारे पास ए है, ए की वैल्यू थ्री एक्स, बी की वैल्यू फोर। अब ये जो क्यूब है ये होल क्यूब है, सही है, और ये होल क्यूब जो है अंदर वाली तमाम वैल्यूज़ के ऊपर अप्लाई होगा, तो ये क्यूब थ्री पे भी आएगा और एक्स पे भी आएगा। थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, एक्स का cube x cube plus four का क्यूब, फोर का क्यूब सिक्सटी फोर, ठीक है। फिर यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ब्रैकेट का मतलब multiply plus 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 three multiply by three, three three ज़ा नाइन और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स एक्स, ठीक है। और ये वाली वैल्यू जो है वो हमारे पास ऐसी आ जाएगी थ्री एक्स प्लस का फोर, ये जो है वो solve नहीं होगा, तो ये मज़ीद solve नहीं हो रहा, ये हमारा जो है आंसर हो गया। हमें क्यूब क्वेश्चन में कहा था क्यूब मालूम करें, तो हमने क्यूब मालूम कर लिया। अब हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कि मैंने पहले बता दिया, एक वैल्यू हमने solve की प्लस की वैल्यू से लेके, यानी एक फॉर्मूले को इस्तेमाल कर लिया। अब हम जो नेक्स्ट क्वेश्चन को लिए हैं वो मैंने लिया है क्वेश्चन नंबर फोर जो कि माइनस का है, ठीक है। तो माइनस का solve करने से ये होगा कि हमें माइनस का फॉर्मूला भी यूज़ करना आ जाएगा, ताकि नेक्स्ट जो क्वेश्चन हम बनाएंगे उसमें हमारे लिए आसानी हो। तो वैसे ही solve होगा। हमारे पास सबसे पहले क्वेश्चन है और इसका हमें क्यूब मालूम करना है, तो x minus one upon x ले लिया। अब इसके ऊपर क्यूब मालूम कर, अ, क्यूब अप्लाई करना है, क्वेश्चन में कहा है, तो हम लिखेंगे टेकिंग क्यूब। उसके बाद क्यूब हमने लिखा तो हम अब क्यूब अप्लाई करेंगे, x minus one upon x और होल क्यूब, ठीक है। ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब दोबारा से जब हमने जैसे ये क्यूब अप्लाई किया तो ये फॉर्मूला बन रहा है ए माइनस बी का होल क्यूब, सही है, ए माइनस बी का होल क्यूब। तो यहाँ पे हम ए माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे, ए माइनस बी का होल क्यूब जो कि इक्वल होगा a cube minus b cube minus three a b और ए माइनस बी, सही है। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, ब्रैकेट बनाते हैं। हमारे पास ये वाली साइड मौजूद है, हम इसे इसमें ओपन करेंगे, तो इसके लिए हम पहले ब्रैकेट बना लेते हैं, a cube minus b cube minus three a b और फिर ए माइनस बी। अब ए की वैल्यू क्या है, एक्स, तो ए की जगह पे एक्स, बी की वैल्यू क्या है वन अपॉन एक्स, बी की वैल्यू वन अपॉन एक्स। फिर दोबारा से ए है तो ए की वैल्यू एक्स, बी की value one upon x, A की वैल्यू एक्स, बी की वैल्यू वन अपॉन एक्स, ठीक है। ब्रैकेट ओपन करेंगे, एक्स का क्यूब एक्स क्यूब होता है, माइनस ऐसी आ गई, ये क्यूब वन पे भी आए अप्लाई होगा और एक्स पे भी होगा, वन का क्यूब वन, एक्स का cube x cube minus x और एक्स न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास थ्री बचा, थ्री को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वन ज़ा थ्री, और फिर लास्ट में ये कुछ solve नहीं हो रहा तो ये एज इट इज़ ऐसे ही आ जाएगा x minus one upon x. मज़ीद कुछ सिंप्लीफिकेशन नहीं है इसमें, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा।
ठीक है। तो प्लस का फॉर्मूला भी हमने यूज़ कर लिया और माइनस का भी। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में हम दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।